Hello everyone, welcome to JimsOrbit. तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Reasoning का एक टॉपिक जो कि है Dot Situation based question. इस टॉपिक के क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं, पर फिर भी ये टॉपिक का इंपॉर्टेंस काफ़ी है। इसमें क्वेश्चन एक दो तो आते ही आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करने से पहले आपको एक होमवर्क क्वेश्चन करा देते हैं, उसके बाद फिर इसके क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए कल का क्वेश्चन क्या था, Choose a figure which would most closely resemblance the unfolded form of figure Z. ये आपका टॉपिक था paper cutting and paper folding का क्वेश्चन, ठीक है। इसमें आपको क्या करना होता है, एक पेपर को लेना होता है, उसको फोल्ड करना होता है, फिर थोड़ी सी कटिंग करके उसको फिर से अनफोल्ड करते हैं और देखना होता है कि कौन सा ऐसा डायग्राम है जो क्लोजली रिसेम्बलेंस कर रहा है इस वाले डायग्राम जेड के साथ, ठीक है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस तरह का आपने कुछ पेपर लिया जो कि एक्स में शो हो रहा है और फिर थोड़ा सा इसका इतना पार्ट क्या कर देना है आपको, फोल्ड कर देना है। तो इतना पार्ट हमने फोल्ड कर दिया। फिर उसी तरह से वाई में भी सेम उतना ही पार्ट इधर साइड से फोल्ड कर देना है। तो कितना पेपर बचा, जितना आपको जेड में शो हो रहा है, ठीक है, इतना पेपर अब बच गया है। और इसमें किस तरह की कटिंग की गई है, तो जैसा आपको डायग्राम में शो हो रहा है इस तरह की इसमें कटिंग कर दी गई है। अब आपको क्या करना है, पेपर को फिर से अनफोल्ड करना है और अनफोल्ड करने के बाद ये पेपर किस तरह का दिखेगा, आपको दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो रही होगी, ये ऑप्शन और ये ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। दो ऑप्शन कौन कौन से बचा, या तो सेकंड या तो थर्ड होगा। अब देखिए सेकंड वाला कैसे करेक्ट है इसको समझ लीजिए। ये ऑप्शन आपका सेकंड करेक्ट होगा। कैसे करेक्ट है, तो देखिए इसमें जो है थोड़ा सा ये कर्व होकर के आया हुआ है। सेकंड में ये जो डायग्राम है यहाँ पे थोड़ा सा कर्व होके आया है, जबकि थर्ड वाले में एकदम सीधी लाइन आ गई है, ठीक है। तो यही आपका क्या है, इसलिए सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो डायग्राम बना है कुछ ऐसा है, फिर ऐसा है, then उसके बाद इस तरह का बना हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा सा कर्व है, इसलिए यहाँ पे भी थोड़ा सा कर्व होना चाहिए था। तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं dot situation based question. Question number first आपकी स्क्रीन पे है। इसमें क्या करना होता है, आपको एक फिगर एक्स दिया होता है और उसमें से क्या करना है, select a figure which satisfy the same condition of the placement of dot as in the figure X. यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं और इन चारों ऑप्शन में से जो डॉट की सिचुएशन को एकदम सेम फॉलो करेगा वही आपको ऑप्शन चूज करना है। कैसे डॉट की सिचुएशन को देखना है पहले इसको बता देते हैं। देखिए एक्स वाले डायग्राम में अगर आप लोग देखोगे तो आपको दिख रहा होगा एक डॉट बना हुआ। ये डॉट किसमें बना है, ये डॉट जो है ये ट्रायंगल और रेक्टेंगल में बना हुआ है, ठीक है। यानी कि डॉट जो है ये दोनों में कॉमन है। किसमें किसमें कॉमन है, ट्रायंगल और रेक्टेंगल में कॉमन है, पर ये सर्कल में नहीं जाना चाहिए। तो उसी तरह का आपको एक ऐसा डायग्राम देखना है जिसमें आपको कोई एक पॉइंट यानी कि कोई एक जगह भी ऐसी मिल जाए जिसमें सर्कल कॉमन से बाहर हो और ट्रायंगल और रेक्टेंगल कॉमन आ रहे हो। तो देखिए आप लोगों को डायग्राम, कौन सा डायग्राम मिल रहा है, तो आपको पहला ही डायग्राम कुछ ऐसा मिल रहा है जिसमें सर्कल थोड़ा सा बाहर है और ट्रायंगल और रेक्टेंगल एक जैसे हैं। तो यहाँ पे अगर हम डॉट लगा देते हैं तो ये आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन ए करेक्ट है, यानी कि जो पहला डायग्राम है वो एकदम क्लोजली क्या कर रहा है, सेम कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, placement of dot as in the figure X. आइए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आपको और अच्छे से क्लियर होता जाएगा जितने टाइप के क्वेश्चन लेते जाएंगे। अब इसमें देखिए जो डॉट है ये किसके किसके बीच में है, यानी कि किस में कॉमन है, तो आपको दिखेगा कि ये रेक्टेंगल से बाहर है, ठीक है, रेक्टेंगल कह लीजिए या फिर स्क्वायर कह लीजिए, स्क्वायर से ये बाहर है, पर किस में कॉमन है, सर्कल में, और ट्रायंगल एक ऐसा बना हुआ है, ठीक है। तो सर्कल और ट्रायंगल में ये डॉट कॉमन है पर रेक्टेंगल से बाहर है। तो आपको ऐसा ही देखना है इन चारों ऑप्शन में कि कहीं पे ऐसा प्लेस मिल रहा हो जिसमें सर्कल और ट्रायंगल में कुछ पॉइंट्स कॉमन हो, पर वो क्या होना चाहिए, स्क्वायर से बाहर होना चाहिए। तो आपको डायग्राम दिखेगा थर्ड वाला ऑप्शन, ठीक है। थर्ड वाले ऑप्शन में देखिए स्क्वायर थोड़ा सा बाहर है और ट्रायंगल और सर्कल इन दोनों में एक कुछ पॉइंट्स हमको कॉमन मिल रहे हैं। तो आपको डॉट कहाँ प्लेस कर देना है, ऐसा डॉट प्लेस कर लोगे आप लोग और वही आपका आंसर क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन सी करेक्ट है, यानी कि तीसरा जो डायग्राम है ये एकदम क्लोजली बता रहा है एक्स की तरह से। Next question, question number third को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अब आपको ट्रायंगल, सर्कल और रेक्टेंगल इन तीनों में कॉमन डॉट दिख रहा है, यानी कि अब आपको एक ऐसा डायग्राम देखना है जिसमें तीनों पॉइंट्स कॉमन मिल जाएं। तो जल्दी से सर्च करिए आप लोग, वीडियो को पॉज करिए, खुद से कोशिश करिए आंसर ढूंढने की। तो देखिए आपको इस वाले में अगर देखेंगे तो इस वाले में आप कहाँ पे ऐसा डॉट लगाओगे जो तीनों जगह कॉमन मिल जाए, तो ऐसा कोई भी प्लेस नहीं मिल रहा है जहाँ पे तीनों कॉमन मिल रहे हों। थर्ड वाले में देखेंगे तो कुछ पॉइंट्स मिल रहे हैं जो सर्कल और ट्रायंगल में कॉमन है, कुछ पॉइंट्स मिल रहे हैं जो ट्रायंगल और रेक्टेंगल में कॉमन है, कुछ पॉइंट रेक्टेंगल और सर्कल में कॉमन है, पर तीनों में कॉमन हो ऐसा कोई भी पॉइंट आपको नहीं दिख रहा है। तो ये भी ऑप्शन गलत है और ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। बचा एक ऑप्शन जो कि ये ऑप्शन नंबर सेकेंड, यही आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि अगर हम ये जो छोटी सी पोजीशन दिख रही है आपको फिर से बता रहा है, तो अगर हम सेकंड वाले डायग्राम में देखेंगे तो सेकंड वाले डायग्राम में एक छोटी सी पोजीशन कॉमन मिल रही है जो कि है ये वाली पोजीशन, ठीक है। यहाँ पे अगर हम पॉइंट रखते हैं तो ये ट्रायंगल में भी आएगा, रेक्टेंगल में भी आएगा और सर्कल में भी आएगा। तो आपका आंसर करेक्ट हो गया ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी कि बी ऑप्शन जो है ये करेक्ट है, ठीक है। Next question, question number fourth पे चलते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए, यहाँ पे आपको एक डॉट प्लेस किया गया है, पर डॉट किससे बाहर है? तो ये डॉट जो है ये ट्रायंगल के बाहर बना हुआ है और सर्कल और रेक्टेंगल दोनों में आ रहा है, ठीक है। सर्कल और स्क्वायर में आ रहा है डॉट, पर ट्रायंगल के बाहर है। तो जल्दी से एक ऐसा डायग्राम सर्च करिए जहाँ पे ट्रायंगल के बाहर डॉट हम लोग बना सके और क्या हो, सर्कल और स्क्वायर में आना चाहिए वो डॉट। तो आपको कौन सा ऑप्शन मिलेगा? देखिए यहाँ पे आप बना नहीं सकते, यहाँ पे हो नहीं सकता, क्योंकि किसमें चाहिए, स्क्वायर और सर्कल में, यहाँ पे भी पॉसिबल नहीं है। तो आपका आंसर करेक्ट होता है ऑप्शन नंबर फोर। अगर हम यहाँ पे एक छोटा सा डॉट बना देंगे तो ये किसमें आ जाएगा, तो ये आ जाएगा स्क्वायर और सर्कल के अंदर, जो कि ट्रायंगल से पूरी तरह से बाहर रहेगा, ठीक है। तो आपका इसका आंसर करेक्ट है ऑप्शन नंबर फोर। और यहाँ पे अगर हम डॉट प्लेस कर सकते हैं ईजिली, तो यही आंसर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हुआ अच्छे से? Next question, question number fifth पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखिए अब आपको दो दो डॉट दिए गए हैं। अब हमें क्या करना है, एक डॉट को तो देखना ही देखना है, साथ ही साथ दूसरे डॉट को भी एनालाइज करना है। हो सकता है कि किसी में एक डॉट सेटिस्फाई कर रहा हो पर दूसरा वाला नहीं कर रहा हो, तो आपको एक ऐसा डायग्राम देखना है जिसमें तीनों डॉट सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। तो पहले हम लोग एनालाइज करते हैं। पहला वाला जो डॉट बना हुआ है इस फिगर एक्स में, ये आपको दिख रहा होगा ट्रायंगल और सर्कल के बीच में, ठीक है। किसमें है, ट्रायंगल और सर्कल दोनों में कॉमन है। और जो दूसरा वाला डॉट दिख रहा है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें है, सर्कल में है, वो किसी में भी कॉमन नहीं है, सिर्फ सर्कल में है। और पहला वाला डॉट सर्कल और ट्रायंगल दोनों में कॉमन है, ठीक है। तो हमें ऐसे ही पोजीशन देखनी है कि एक डॉट ऐसा है जो सर्कल में सिर्फ चला जाए और एक डॉट ऐसा है जो कि ट्रायंगल और सर्कल दोनों में हो जाए। तो आपका आंसर करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। यही आंसर इसका करेक्ट होगा। एक डॉट हम यहाँ पे अगर बना देंगे ऊपर साइड तो ये सिर्फ सर्कल में रहेगा, और एक डॉट हम किसी के बीच में बना देंगे इसी के जस्ट बाद में, तो ये ट्रायंगल और सर्कल में भी आ जाएगा। तो आपका आंसर होगा option number third correct. Next question, question number six पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी आपको दो दो डॉट दिए हैं और दोनों डॉट में देखिए दो दो चीज़ कॉमन है। पहले वाले डॉट में अगर हम बात करें तो पहले वाले डॉट में सर्कल और ट्रायंगल कॉमन है। दूसरे वाले डॉट की बात करते हैं तो दूसरे वाले डॉट में ट्रायंगल और स्क्वायर कॉमन है, ठीक है। क्या कॉमन है, ट्रायंगल और स्क्वायर कॉमन है। तो आपको इसमें भी क्या करना है, कुछ ऐसा ही डायग्राम ढूंढ निकालना है। तो अगर हम इसमें देखेंगे तो आपको कैसे देखना है, ट्रायंगल और स्क्वायर का कॉमन और ट्रायंगल और सर्कल का कॉमन, ठीक है। तो देखिए आपका आंसर करेक्ट होगा इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट, यानी कि पहला वाला करेक्ट होगा। कैसे पहला वाला करेक्ट होगा इसको हम आपको बताते हैं अच्छे से। देखिए पहला डॉट आप अगर यहाँ पे प्लेस कर दोगे तो वो आ जाएगा ट्रायंगल और स्क्वायर में, और दूसरा डॉट जो ये छोटी सी जगह है ना ऊपर साइड, यहाँ पे अगर हम प्लेस कर देंगे तो ये सर्कल और ट्रायंगल में आ जाएगा। तो आपका यही आंसर करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। Next question, question number seventh पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में भी देखिए आपको दो डॉट दिख रहे हैं, वही सेम पॉसिबिलिटी है इसमें भी, ट्रायंगल और सर्कल में एक कॉमन और एक डॉट जो है ट्रायंगल और स्क्वायर में कॉमन है। तो इसका आंसर क्या करेक्ट होगा, इसको भी देखिए। तो इसमें भी आप देखोगे तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन। एक डॉट अगर हमने यहाँ पे प्लेस कर दिया तो ये ट्रायंगल और सर्कल में कॉमन हो गया। दूसरा डॉट अगर हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे तो ये ट्रायंगल और स्क्वायर में कॉमन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन का। Next question, question number eight पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में देखिए अब आपको तीन तीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन के लेवल थोड़े से इंक्रीज हो रहे हैं। सबसे पहले हमने आपको एक डॉट को दिखाया, उसकी प्रैक्टिस कराई, फिर दो डॉट के साथ प्रैक्टिस कराई, अब तीन डॉट हैं, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे करना है, सेम उसी तरह से सारे क्वेश्चन होंगे, कोई भी क्वेश्चन में चेंजेस हमें नहीं करने हैं। नंबर एट में क्या है, यहाँ पे तीन तीन डॉट दिए गए हैं। जो सबसे पहला वाला डॉट है ये ट्रायंगल और सर्कल में कॉमन है, जो दूसरा वाला डॉट है ये तीनों में कॉमन है, ट्रायंगल, सर्कल और स्क्वायर में, और जो तीसरा वाला डॉट है ये दो चीज़ में कॉमन है, किसमें, सर्कल में और स्क्वायर में। तो हमें ऐसा ही डायग्राम सर्च करना है जिसमें एक डॉट मिल जाए, एक पोजीशन मिल जाए जो तीनों में कॉमन हो, फिर दो पोजीशन ऐसी मिल जाए जिसमें एक वाले में सर्कल और ट्रायंगल कॉमन हो और एक वाले में सर्कल और रेक्टेंगल कॉमन हो, ठीक है। तो ढूंढते हैं। तो आपका इसमें से डायग्राम जो है ये वाला तो बिल्कुल नहीं करेक्ट हो पाएगा क्योंकि तीनों की पोजीशन सेम कहीं पे मिल ही नहीं रही है। ये भी बिल्कुल नहीं हो पाएगा क्योंकि कोई भी ऐसी पोजीशन नहीं है जिसमें सिर्फ और सिर्फ ट्रायंगल या स्क्वायर हो या ट्रायंगल सर्कल हो। तो आपको एक तो पोजीशन ऐसी चाहिए जिसमें ट्रायंगल और सर्कल जो है ये एक साथ आने चाहिए, पर यहाँ पे नहीं मिल रहा है और यहाँ पे भी ऐसा कुछ नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आपका एक ही डायग्राम बच रहा है जो कि ये ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट, यानी कि बी ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। कैसे करेक्ट है आइए हम देख लेते हैं इसको। तो ये एक्स का डायग्राम करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड। कैसे, एक पॉइंट हमें चाहिए जो तीनों में हो, तो ये वाला पोजीशन जो है आपको मिल जाएगा जो तीनों में होगा, ठीक है। इसके आगे बीच में एक पोजीशन चाहिए जो ट्रायंगल और सर्कल में हो, तो ये वाला डॉट हो जाएगा करेक्ट। उसके बाद एक पोजीशन चाहिए जो कि स्क्वायर और सर्कल में हो, तो आपको ये जो साइड साइड में पोजीशन दिख रही है ये स्क्वायर और सर्कल में कॉमन आ जाएंगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर करेक्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है क्वेश्चन नंबर एट का। Next question, question number nine पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, यहाँ पे भी तीन डॉट्स दिए गए हैं और इन तीनों डॉट की हमें पोजीशन देख लेनी है। तो पहला डॉट कॉमन है सर्कल और ट्रायंगल में, दूसरा डॉट कॉमन है सर्कल और स्क्वायर में, और जो तीसरा डॉट है वो इन तीनों में कॉमन है। वही सेम है क्वेश्चन नंबर एट की तरह। तो इसका डायग्राम कौन सा करेक्ट है, यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। जैसा कि अभी हमने बताया था सेम ऐसा ही डायग्राम ये भी है, थोड़ा सा अपोजिट करके दिया गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका आंसर करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। Next question, question number ten को देखते हैं जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है।
अब इस वाले में देखिए, यहाँ पे भी आपको तीन डॉट दिख रहे हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी सा है। एक डॉट सिर्फ आपको देखना है ट्रायंगल और सर्कल में, दूसरा डॉट देखना है ट्रायंगल और सर्कल में, सॉरी स्क्वायर और सर्कल में, और तीसरा डॉट देखना है जो सिर्फ और सिर्फ सर्कल में हो। तो जल्दी से इसका आंसर बताइए। सिर्फ और सिर्फ सर्कल की पोजीशन पहले देख लीजिए कि कहाँ पे खाली मिल रही है। तो आपको इस वाले डायग्राम में बिल्कुल नहीं मिल रही है, तो ये तो ऑप्शन हमने पहले डिस्कार्ड कर दिया। फिर दूसरी पोजीशन पे हम चलते हैं, सर्कल और ट्रायंगल में भी कॉमन एक पॉइंट होने चाहिए, तो यहाँ से ये ऑप्शन भी आपका हट जाता है। और उसके बाद फिर क्या है कि स्क्वायर और सर्कल में भी एक पॉइंट कॉमन होना चाहिए, तो ऐसा कोई भी पॉइंट यहाँ पे कॉमन नहीं दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि ट्रायंगल में भी आ जाएगा वो पॉइंट कॉमन। तो आपका आंसर करेक्ट है ऑप्शन नंबर थर्ड। अगर हम ऑप्शन नंबर थर्ड को देखेंगे तो यहाँ पे पूरे पूरे पॉइंट्स वैसे ही मिल रहे हैं। एक पॉइंट कॉमन हो जाएगा सर्कल और स्क्वायर में, दूसरा पॉइंट कॉमन हो जाएगा सर्कल और ट्रायंगल में, और तीसरा पॉइंट जो हम यहाँ पे बीच में रख देंगे तो ये कॉमन हो जाएगा तीनों में। तो आपका क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, यानी कि तीसरा डायग्राम एकदम करेक्ट है, ठीक है। तो ये रहे आपके top ten question. I hope आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गई होगी Dot Situation के क्वेश्चंस को हमें कैसे करने हैं, बहुत ही अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा। ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी होते हैं। अगर आपको कहीं पे कंफ्यूजन हुई होगी तो वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन एकदम ईजिली समझ में आ जाएंगे, ठीक है। अब आपको बता देते हैं कि अगर आप स्कूल लेवल पर Reasoning की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आपके लिए बेस्ट बुक रहेगी Olympiad Reasoning वर्कबुक। ये अलग-अलग ग्रेड्स के लिए अलग-अलग अवेलेबल है, आपको जिस भी ग्रेड की प्रिपरेशन करनी हो उस ग्रेड की बुक ले सकते हो। और अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए Reasoning की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आपको बुक लेनी चाहिए a modern approach to the verbal and non verbal reasoning book by R S Agarwal, ठीक है। आर एस अग्रवाल की जो बुक है ये Reasoning के लिए सबसे बेस्ट मानी जाती है। तो ये रहा अब आपका एक होमवर्क क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन क्या है, वही आपको एक फिगर एक्स दिया गया है, इसमें कुछ डॉट प्लेस्ड हैं और उसी के अकॉर्डिंग आपको चेक करना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो इसका जो भी आंसर होगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you so much.